सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel RNS education news में स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हाजिर हूँ रीट लेवल वन की वेटिंग लिस्ट और रिसफल के बारे में। इसके अलावा रीट लेवल टू का जो रिसफल का जो काउंसलिंग कैलेंडर है उसके बारे में दो बड़ी जानकारी सामने आ रही है। तो पूरी जानकारी का ये वीडियो आप सबके लिए शुरू से लेकर अंत तक वीडियो को ज़रूर देखें। वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। तो दोस्तों, राजस्थान पत्रिका की ये जानकारी है और इसमें दिया गया है प्रथम लेवल में मांगी द्वितीय में दस्तावेज सत्यापन की तैयारी। तो रीट भर्ती 2018 से ये जुड़ा हुआ मामला है, दोनों ही लेवल्स के लिए बड़ी यहाँ पर खुशखबरी है। और क्या ये जानकारी आप देख सकते हैं। और इस जानकारी में रीट शिक्षक भर्ती 2018 के दोनों लेवलों से जुड़े अभ्यर्थियों के लिए अच्छी खबर है। निदेशालय ने अब सभी जिलों से जिला परिषद से प्रथम लेवल में अब तक कार्य ग्रहण करने वाले सामान्य और विशेष शिक्षकों की जानकारी मांगना शुरू कर दिया है। यानी कि जो छब्बीस हज़ार चयनित बेरोजगारों ने में से कितने अभ्यर्थियों ने अब तक ज्वाइन किया है और कितने ने ज्वाइन नहीं किया, ये डेटा जिला परिषदों से मांगना शुरू कर दिया बीकानेर शिक्षा निदेशालय ने। तो ये बड़ा न्यूज़ है यहाँ पर। इसके बाद आपकी रिशफल और काउंसलिंग, सॉरी रिशफल और वेटिंग लिस्ट जारी होगी। रिक्त पदों की सूचना संभवतया शुक्रवार शाम बनकर तैयार हो जाएगी। तो ये दोस्तों कल ये इसकी सूचना तैयार हो गई है। हालाँकि नवनियुक्त शिक्षकों को कार्य ग्रहण करने के लिए पंद्रह दिन का समय दिया गया है। यानी कि जो लेवल वन के जो अभ्यर्थी हैं उनको पंद्रह दिन का टाइम दिया गया था ज्वाइन करने के लिए। अभी उनके पास टाइम बचा हुआ है, लेकिन जहाँ तक मेरी सोच है कोई भी अभ्यर्थी शायद अभी नहीं बचा होगा, क्योंकि ये भर्ती पहले से विवादों में रही है, कोर्ट का इसमें लगातार अड़चने आती रही हैं, तो सभी ने लगभग ज्वाइन कर लिया होगा जिनको ज्वाइन करना था इस वैकेंसी को। प्रतीक्षा सूची के लिए कवायद मार्च के पहले सप्ताह में ही शुरू करेगा। तो यहाँ पर मार्च के जो फर्स्ट वीक है इसमें बताया गया है कि मार्च के पहले सप्ताह में ये कवायद शुरू होगी। रीट द्वितीय लेवल में लगभग सात हज़ार पदों पर प्रतीक्षा सूची जनवरी में ही जारी हो गई है। मामला न्यायिक प्रक्रिया में उलझने के कारण चयनित अभ्यर्थियों के संबंधित जिला परिषदों में दस्तावेज सत्यापन की प्रक्रिया शुरू नहीं हो चुकी है। तो आप सबको पता है दोस्तों, जो रिशफल आया था इकतीस सौ पदों के लिए लेवल टू का, उसमें जो जिला आवंटन से संबंधित जो मामला कोर्ट में चला गया था, उसके बाद सरकार ने पंद्रह फरवरी तक का टाइम भी दिया था कि जो अभ्यर्थी जिला बदलवाना चाहते हैं या नहीं बदलवाना चाहते, वो भी जानकारी शिक्षकों से मांगी थी लेवल टू के। तो इसलिए ये जान ये आपकी जो रिशफल की जो काउंसलिंग प्रक्रिया शुरू नहीं हो सकी। पिछले दिनों इस मामले में चयनित अभ्यर्थियों ने शिक्षा राज्य मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा से मुलाकात की थी। उन्होंने अगले सप्ताह तक दस्तावेज सत्यापन और काउंसलिंग का कैलेंडर जारी करने का आश्वासन दिया था। उधर राजस्थान बेरोजगार एकीकृत महासंघ के अध्यक्ष उपेन्द्र यादव ने प्रथम व द्वितीय लेवल के चयनित बेरोजगारों के साथ बैठक की। बेरोजगारों को कहना है कि विभाग को तत्काल दस्तावेज़ सत्यापन का कार्य शुरू करना चाहिए ताकि चुनावी फेर में भर्ती नहीं उलझे। तो यहाँ पर दोस्तों इस पूरी की पूरी जानकारी का अगर हम विश्लेषण करें तो यही है कि जो प्रथम लेवल के हैं उनके लिए तो जिला परिषद ने डेटा मांगना शुरू कर दिया है और जो लेवल टू का है इसका जल्द ही काउंसलिंग कैलेंडर जारी होने वाला है। तो बड़ी गुड न्यूज़ है। और दूसरी जानकारी यह है दोस्तों, जो आपकी लेवल वन की जो सुप्रीम कोर्ट में जो एसएलपी है वो दायर हो चुकी है और उसको रजिस्ट्रेशन नंबर भी मिल गया है। तो यही था इस वीडियो में बड़ा अपडेट और दोनों ही लेवल्स में वेटिंग प्लस रीशफल ज़रूर आएगा। तो चयनित अभ्यर्थी बिल्कुल भी घबराएँ नहीं कि रीशफल और वेटिंग ये सरकार नहीं निकालेगी, दोनों ही चीज़ें आपकी आएंगी, बस थोड़ा सा संयम और धैर्य बनाए रखें। दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करें, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। जय हिंद, जय भारत।